हलो गाइज ये है मसल लेकसी मैं हूँ संकेत गाइज आज की वीडियो हने वाली है बायोग्राफी जो की होगी प्रबेबली इंडिया के बेस्ट जेनेटिक्स वाले एथलीट मनोज पाटिल के बारे में गाइज इनको जो भी देखता है वो समझता है कि ये काफी अमेर फैमिली से बिलॉंग करते होंगे लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये सिर्फ कोलापुर की एक मराथी मिडर ग्लास फैमिली से बिलॉंग करते हैं इनीशियल इनकी फैमिली की कंडीशन कुछ ज्यादा अच्छी नहीं देश लिए न मनोज पाटिल को बहुत कम उमर में काम करना पड़ा तेरा साल की उमर में उन्होंने फैमिली को सपोर्ट करने के लिए बहुत से और जॉप्स करें जैसे की गली-गली में दूद बेजना, गली-गली में पेपर डालना और कारवाश करना भी हर टिपिकल इंडियन बच्चे के दरा इनका भी सपना था कि एक रिकेट में कुछ करेंगे लेकिन बैट और पैट्स लेने के लिए भी इनके पास पैसे नहीं थे जब मनोज थोड़े से मैच हो रहे हैं तो वह समझ गए थे कि ये गेम गरीब लोगों के लिए नहीं है उनके एक भाई थे जिनकी बोड़ी बहुत अच्छी हुआ करती थी क्योंकि ना वो अखाडे में वर्काउट करते थे तो मनोज को वो काफी अच्छे लगते थे मनोज भी चाहते थे कि उनकी ऐसी बोड़ी हो तो उनको देखकर मनोज ने जिम जॉइन कर ली कोई ज्यादा बड़ी जिम नहीं थी लोकल जिम थी गाइस शायद आप लोग नहीं जानते हूं लेकिन मैं मराठी होने की वरेसे मैं जानता हूं कि कुलाब और अपनी पहलवानी के लिए बहुत फेमस है इसलिए मनोज पहले से कहते हैं कि उनकी जीन्स में पहलवानी है 17 साल की उमर में मनोज पिसाइड कर चुके थे कि उनको जोगी करना है वो फिटनेस इंडस्ट्री उना ही करना था 18 साल की उमर से तो वो कंपीट भी करने लगे थे वो लोकल शोज खेला करते थे वहाँ पर उनकी कुछ अच्छी प्लेसिंग आती नहीं थी और कभी-कभी तो प्लेसिंग भी नहीं आती थी लेकिन वो कंपीट करते गए जब उनकी उमर 20 साल के विए तब उनकी प्लेसिंग थोड़ी से इंप्रूव हुई और वो जाके थर्ड या सेकेंड ऐसी उनकी प्लेसिंग आने लगी वो बोलते हैं कि 21 उनका सबसे अच्छा साल था 21 की एज में वो जूनियर मुंबश्री खेले और वो जीद भी गए यहाँ पर उनकी आई थी ओवरॉल फर्स्ट प्लेसिंग वो तब तक बॉड़ी बिल्डिंग में केला करते थे 2014 में वो स्विच कर गए बॉड़ी बिल्डिंग से मेंस फिजीक में बाइ इस तैम पर मेंस फिजीक बहुत नई डिविजन थी इंडिया में तब मनोज कंपीट किया करते थे IBBF में यहाँ पर मनोज महराष्ट्र श्री खेल कर मिस्टर इंडिया के लिए कौलिफाय कर गए लोग अब तक मनोज पाटिल को अच्छे से जानते नहीं थे लेकिन जब मिस्टर इंडिया 2016 में उनकी फर्स प्लेसिंग आइन को जब गोल्ड मेडल मिला अचानक से मनोज पाटिल को पहचानने लगे और हर किसी मेंस फिजीक अथलेट की तरह उनके भी आइडियल थे जेरेमी बुंडिया मनोज को मिस्टर ओलंपिया स्टेज पर चड़ना था इसलिए मनोज अपना प्रो कार्ड लेने के लिए आएफ भी भी न स्विच कर गए तब इतने ज्यादा शोज महीं हुआ करते थे इंडिया में कि किसी को अपना प्रो कार्ड मिले लेगें 2017 में Mr. Olympia Amateur पहली बार इंडिया में हुआ था यह शोव सबसे बड़ा स्कैम था यहाँ पर किसी भी इंडियान अथलीट को अपना प्रो कार्ड नहीं मिला काफी कॉंट्रोवर्सी हुए थी उस टाइम पर शोव के लिए 2018 में वो शेरू क्लासिक लोधियान ना खेले यहाँ पर उनकी आई थी सेकंड प्लेस इसके बाद उन्होंने खेला प्लेसर सेक पर उन्होंने यहां पर उनकी आई फर्स्ट प्लेसिंग और अससे अच्छा क्या हो सकता है कि आपको प्रो काड़ अपने आइडियल के हातों से मिले जेरेमी बुंडिया के हातों से प्रो काड़ दिया गया वो निट्रली र५ में रगे ते स्टेज पर प्रोकाड मिलने के बाद मनुज ना पहला शो चुना था जो कि ता नुई-यॉक प्रोक लेकिन आप लोग जानते ही होंगी कि इस कोरोना पैंडमिक की वज़े से ये शो कैंसल हो गया इसलिए मनुज ना अपना यह प्लान ड्रॉप कर दिया अब हम लोग देखेंगे मनुज की ट्रेइनिंग स्प्लिट तो उसके अंदर मंडे को करते हैं चेस्ट और ट्राइसेप ऐसा बोलते हैं कि मंडे को वर्ल्ड जेस्ट दे होता है इसलिए इस दिन चेस्ट लगाते हैं तो उसके अंदर वो लेते हैं 5 variations दूजडे को करते हैं बेग इसके अंदर भी 5 variations होते हैं इसके अंदर दो pulling moments होते हैं और दो ज्यादा कंपलसर ही नहीं होता है क्योंकि वो अपने लेक्स दिखाते ही नहीं स्टेज बर लेकिन मनुस बाटिल बोलते हैं कि यह उनका फेवरेट बॉड़ी पार्ट है इसको ट्रेन करना वो पसंद करते हैं लेक्सल काफी बड़ी होती है तो इसको पाच वेरियेशन में आ और वो डाइनमी न्यूट्रिशन से स्पांसर्ड अथलीट हैं यह उनके अब तक की स्टोरी थी गाइस मा आपको बताऊं कि मनोज बहुत कमाल के जनेटिक्स वाल अथलीट है अल्डरीडी ओलिम्पिया लेवल की फिजीक है बस उन्हें थोड़ा सा और काम गरना यह उन्हें ओलंपिया स्टेज पर देखन वालें और हम लोग उनकी लिए प्रे करेंगे कि वो जल से जल इंडिया को रिप्रेजेंट करें ओलंपिया स्टेज पर और अगर मश वीडियों देख रहे हैं तो मनोज दाता तुला तुला तुसा ज़र्णी साठी को般 तुब इ झाल